राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हमेशा ही भारतीय संविधान, उसकी भावना एवं उसके उद्देश्यों, सिद्धांतों के साथ खड़ा रहा है, जिसका उदाहरण है समय समय पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत द्वारा दिए गए वक्तव्य। देश को संविधान में दिखाए गए मार्ग पर चलने का आह्वान करते हुए 3 अक्टूबर 2014 को नागपुर में विजयादशमी उत्सव को संबोधित करते हुए संघ प्रमुख ने कहा कि ऐसी नीतियाँ चलाकर देश के जिस स्वरूप के निर्माण की आकांक्षा अपने संविधान ने दिग्दर्शित की है, उस ओर देश को बढ़ाने का काम करना हो। भारत का संविधान किस प्रकार भारतीय संस्कृति का सम्मिश्रण है, इस पर प्रकाश डालते हुए 9 जून 2016 को नागपुर में संघ शिक्षा वर्ग तृतीय वर्ष समापन समारोह को संबोधित करते हुए डॉक्टर भागवत ने कहा था कि इस देश की संस्कृति हम सबको जोड़ती है, यह प्राकृतिक सत्य है। हमारे संविधान में भी इसी भावनात्मक एकता पर बल दिया गया है। हमारी मानसिकता इन्हीं मूल्यों से ओतप्रोत है। यही नहीं, 18 सितंबर 2018 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित भविष्य का भारत कार्यक्रम में एक प्रश्न के उत्तर में भारतीय संविधान का महत्व बताते हुए आरएसएस सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने कहा कि स्वतंत्र भारत के सब प्रतीकों के अनुशासन में उसका पूर्ण सम्मान करके हम चलते हैं। हमारा संविधान भी ऐसा ही प्रतीक है। शतकों के बाद हमको फिर से अपना जीवन अपने तंत्र से खड़ा करने का जो मौका मिला, उस पर हमारे देश के मूर्धन्य लोगों ने, विचारवान लोगों ने एकत्रित आकर विचार करके संविधान को बनाया।